हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अलीशा। मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूं पंजाबी पिन्नी। इसे पंजाब में पिन्नी के नाम से जानते हैं और कहीं इसे panjiri ke laddu भी कहते हैं और कहीं इसे dry fruit laddoo भी कहते हैं। तो जो आपको अच्छा लगे वो नाम दे सकते हैं। और ये बहुत ही अच्छा होता है, हेल्दी होता है। सर्दियों में हमेशा सब बनाते हैं इसे, तो आप भी इसे बनाइए सर्दियों में और खाइए। ये बहुत ही एनर्जी देता है। तो इसके लिए हमने लिया है 250 ग्राम गेहूं का आटा, जिससे हम रोटी बनाते हैं ना, वही आटा है ये। इसके बाद हमने लिया है 100 ग्राम मखाना और इसके बाद 250 ग्राम चीनी लिया है। इसका हम मिक्सी में पाउडर बनाकर यूज़ करेंगे। और 250 ग्राम देसी घी लिया है हमने और 100 ग्राम नारियल का बुरादा कोकोनट पाउडर लिया है। और इसके बाद ड्राई फ्रूट में हमने लिया है 50 ग्राम बादाम कटा हुआ, 50 ग्राम काजू कटा हुआ और 50 ग्राम किशमिश और थोड़ा सा इलायची पाउडर आधा चम्मच। ड्राई फ्रूट आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और ऐड भी कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो। चलिए बनाते हैं। इसके लिए हमने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दिया है। अब हम इसमें घी डालेंगे। अभी हमने थोड़ा सा घी डाला है और बाद में डालेंगे। घी गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे मखाना। इसको भून लेंगे पहले कलर चेंज होने तक। इसको चलाते हुए भूनना है, नहीं तो जल जाएगा। मैंने मीडियम फ्लेम रखा है, आप भी इसे लो मीडियम फ्लेम पे भूने, नहीं तो जल जाएगा। देखिए मखाना हमारा भूनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। देखिए मखाना हमारा तैयार है, हमने निकाल लिया है इसे। इसके बाद डालेंगे हम ड्राई फ्रूट। तो पहले हम डाल देते हैं बादाम कटा हुआ, इसको थोड़ा सा चला लेंगे। इसके बाद डालेंगे हम इसमें काजू कटा हुआ। देखिए काजू कटा हुआ भी हम डाल रहे हैं। अब इसे भी थोड़ा सा भून लेते हैं। अब बादाम और काजू भून गया है। अब हम इसमें डालेंगे किशमिश। इसे भी आप लो मीडियम पे पकाएं और चलाते रहें, नहीं तो जल सकता है। ड्राई फ्रूट बहुत जल्दी जल जाता है। देखिए हमारा ड्राई फ्रूट भुनकर तैयार है। हमने गैस को अभी सिम कर दिया है। अब इसे निकाल लेते हैं।
अब हम डालेंगे इसमें नारियल का बुरादा। इसको बस 1 मिनट पकाना है, ज़्यादा नहीं भूनना है इसे, वो भी मीडियम फ्लेम पे, क्योंकि घी ऑलरेडी हमारा गर्म है। इसमें थोड़ा सा बस 1 मिनट पका लेंगे, ये भी तैयार हो जाएगा। देखिए 1 मिनट हमारा ये बस भुन गया है, तैयार हो गया है। अब इसे भी हम निकाल लेंगे। अब इसे भी हमने निकाल लिया है। अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा और घी। अब इसमें डालेंगे आटा जो हमने लिया था 250 ग्राम। इसे भी लो मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे। इसका भी कलर चेंज होने तक, सुनहरा रंग होने तक भूनेंगे अच्छे से, और लगातार चलाते हुए भूनेंगे, नहीं तो जल सकता है। बचा हुआ थोड़ा सा घी था, इसे भी डाल दिया है हमने। तो सारा घी हमने यूज़ कर लिया है जो 250 ग्राम लिया था। अब इसको अच्छे से भून लेते हैं लगातार चलाते हुए। देखिए काफ़ी अच्छा भूनकर तैयार हो गया है ये आटा। अगर आपको घी कम लगे तो आप थोड़ा सा और भी डाल सकते हैं, बट हमने डाला था टोटल 250 ग्राम, तो हमारा इसी में हो गया है। आपको कम या ज़्यादा लगे तो थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि इसमें घी ज़्यादा ही डलता है लड्डू में, नहीं तो हम लड्डू को अच्छे से बाइंड नहीं कर पाएंगे, बना नहीं पाएंगे। तो आप यही सेम कंसिस्टेंसी देखें आटे का, इसमें आपको कम लग रहा है आपका घी तो थोड़ा ज़्यादा डाल दें। देखिए आटा हमारा भुनकर अब अच्छे से तैयार हो गया है। गैस बंद कर दिया हमने, फिर भी चलाया है कि जले नहीं। हमने इसमें नारियल का बुरादा भी डाल दिया है जो भूनकर रखा था। अब डाल देते हैं इसमें ड्राई फ्रूट जो भून के रखा हुआ था, इसे भी डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच इलायची पाउडर, और जो चीनी हमने लिया था उसको मिक्सी में पीस लिया है, पाउडर बना लिया है, इसे भी हम अच्छे से डाल देते हैं। इसे भी डाल दिया हमने, ये सारी चीनी हमने डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे मखाना जो हमने घी में फ्राई किया था। देखिए इसे मिक्सी में बस एक बार चलाया है हमने कि हल्का दरदरा रहे, इससे टेस्ट इसका क्रंची अच्छा आता है। को पाउडर नहीं बनाना है, बस हल्का सा ही दरदरा रखना है। और सारी चीज़ों के हमने देखिए अच्छे से मिक्स कर दिया है।
इसको आप भी अच्छे से मिक्स कर लीजिए। देखिए काफ़ी अच्छे से हमारा मिक्स हो गया है, बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो गया है लड्डू बनाने के लिए। बट हमने इसको गैस बंद करने के बाद 5-7 मिनट के लिए छोड़ दिया था कि हल्का सा ठंडा हो जाए, नहीं तो उतना गर्म में हम नहीं लड्डू बना सकते, हाथ जल सकता है। और 5 मिनट ठंडा होने के बाद हमने लड्डू बनाना शुरू कर दिया है। देखिए कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। इसको ज़्यादा ठंडा भी नहीं करना होता है क्योंकि फिर लड्डू हम बना नहीं पाएंगे, वो बाइंड नहीं हो पाएगा, इसलिए हल्का ठंडा करने के बाद लड्डू बनाना स्टार्ट कर दिया है हमने। अब ऐसे सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेंगे हम। देखिए सेम प्रोसेस से सारे लड्डू बनाकर हम तैयार कर लेंगे। देखिए सारे लड्डू हमारे बनके तैयार हो गए हैं और कितना अच्छा बना है। इसमें हमारा 35 लड्डू, 35 लड्डू बनकर तैयार हो गया है। जो सामग्री ली थी उसमें दिखाते हैं हम आपको। देखिए कितना अच्छा बनके तैयार हुआ है। तो सर्दियों में आप भी बनाइए और खाइए, एनर्जेटिक रहिए। एक बार आप भी ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर हमारी recipe आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, उससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें हमारे वीडियो।